हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Finland की टॉप कंपनीज के बारे में। अगर आप इन कंपनीज में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो है डायरेक्ट अपना सीवी और cover letter भेजने का मौका मिलेगा दोस्तों। और अगर आपको Finland फॉर्मेट का सीवी और cover letter चाहिए तो भी मैं आपको बता दूं कि अभी जो है हमने ऑफर चालू कर रखा है दोस्तों, स्पेशल ऑफर, जिसमें हम आपका सीवी और cover letter बना रहे हैं 50% ऑफ के प्राइसेस पे। तो अभी आपके पास मौका है दोस्तों कि आप इस ऑफर का फायदा उठाइए, कम दाम में अपना सीवी और cover letter बनवाइए और फिर जिन कंपनीज के बारे में आपको बता रहा हूं दोस्तों उन कंपनीज में सीवी cover letter भेज के Finland जाइए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी इन कंपनीज के बारे में जानना चाहते हैं और आप भी इन कंपनीज के अंदर अवेलेबल जॉब्स के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि मैं जो हूं दोस्तों आपको बोल के बताने नहीं वाला, आपको जो है बाकायदा दिखाऊंगा, आपको वेबसाइट पर ले जाकर के दिखाऊंगा दोस्तों कि कौन कौन सी जॉब्स अवेलेबल है और कैसे आप उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। और हाँ दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि Finland इस वक्त बहुत ज्यादा डिमांड में है। आपको जो है कम दाम में यहाँ का वीजा मिलेगा, आपको जो है कम टाइम में यहाँ का वीजा मिलेगा, वीजा सक्सेस रेट भी बहुत अच्छा है। वहां पर अगर आप जाते हैं दोस्तों तो आपको स्किल्ड, सेमी स्किल्ड, अनस्किल्ड हर टाइप की जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी दोस्तों। और बहुत सारी कंपनीज जो है दोस्तों इस वक्त Finland में फॉरेन वर्कर्स को हायर कर रहे हैं लेबर शॉर्टेज की वजह से। तो आपके पास अभी बहुत बड़ा मौका है दोस्तों कि आप जो है Finland की जॉब्स के लिए अप्लाई करके Finland का वीजा ले लें। अगर आप Finland की जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जरूरत पड़ने वाली दोस्तों एक Finland फॉर्मेट यानी कि एक यूरोपियन फॉर्मेट के सीवी और cover letter की। अगर आपके पास वो सीवी और cover letter है, वीडियो के एंड तक बने रहिए, वीडियो में पूरा प्रोसेस देखिए कि कैसे जॉब के लिए अप्लाई करना है और वीडियो एंड होते ही दोस्तों जॉब्स के लिए अप्लाई कर दीजिए। नहीं है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे। अब आपका ज्यादा टाइम वेस्ट करूंगा नहीं दोस्तों, आप जो है मैं आपको डायरेक्ट वेबसाइट्स पे लेके चलता हूं और आपको बताता हूं कुछ ऐसी कंपनीज के बारे में जो कि अभी Finland में जॉब्स के लिए हायर कर रही हैं। तो चलिए चलते हैं।
दोस्तों Finland में सबसे पहले मैं आपको जो है फ्लेक्स की वेबसाइट पे लेकर आया हूँ। फ्लेक्स में जो है आप अलग-अलग टाइप की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये जो है अलग-अलग कंट्रीज़ में शामिल है ये कंपनी। ये कंपनी एक ग्लोबल कंपनी है दोस्तों, इसके अंदर आपको बहुत सारी जॉब्स देखने के लिए मिल जाएंगी और बहुत आसानी से जो है आप उन जॉब्स के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। अभी मैं आपको पूरा का पूरा तरीका बताने वाला हूँ दोस्तों, बस मेरे साथ जो है अंत तक बने रहिएगा इत्मीनान से। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों कि दुनिया में कौन-कौन से देश में ये शामिल है। आप देख सकते हैं सारी की सारी जो है नंबर लिखे हुए हैं दोस्तों और नंबर के साथ जो है अ, करीब यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ सौ चौंसठ एक्टिव जॉब्स अवेलेबल हैं पूरी दुनिया में। जहाँ जहाँ फ्लेक्स की कंपनी अवेलेबल है दोस्तों वहाँ सारी कंपनीज को मिला करके करीब साढ़े आठ सौ जॉब्स अवेलेबल है। अगर वहाँ जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, सर्च जॉब्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं यहाँ पर, अ, इंडिया में भी जॉब्स अवेलेबल है, मैक्सिको में जॉब्स अवेलेबल है, इंडिया के चेन्नई शहर में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने पोस्ट किया गया है दोस्तों, मैक्सिको में है, यूएसए में है। उसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको अलग-अलग जॉब्स दिख जाएंगी अलग-अलग लोकेशन की। लेकिन हम बात कर रहे हैं Finland की, तो हमें जो है कंट्री वाले ऑप्शन में जाके Finland सिलेक्ट कर लेना दोस्तों।
और आप यहाँ देख सकते हैं कि कितनी सारी कंट्रीज शामिल हैं यहाँ पर। अगर आप इन सारी कंट्रीज़ में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप जो है सिंपली उस पर क्लिक करके वहाँ की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन अभी हम Finland की बात कर रहे हैं तो Finland में अभी एक ऑप्शन अवेलेबल है, वो है Finland की ओपन अपॉर्चुनिटीज़ का। तो ओपन अपॉर्चुनिटीज़ मतलब ये होता है दोस्तों कि यहाँ पर जितने भी सेक्टर्स हैं और जितने भी टाइप के डिपार्टमेंट के लिए लोग जो हायरिंग करते हैं उन सभी डिपार्टमेंट्स के लिए आप ओपन सीवी भेज सकते हैं। अगर कोई भी जॉब ओपन होगी तो आपको जो है रिस्पॉन्स भेज दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं type of career we offer, design and technology, engineering, hardware, software और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड अगर आप काम करना जानते हैं तो आप भेज सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग, इंजीनियरिंग, क्वालिटी और ऑपरेशन से रिलेटेड अगर आपको काम आता है तो आप यहाँ जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्रोक्योरमेंट और सप्लाई चेन से रिलेटेड अगर आपको काम आता है दोस्तों तो भी आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फाइनेंस से रिलेटेड, आईटी से रिलेटेड और ह्यूमन रिसोर्सेज से रिलेटेड अगर आप काम करना जानते हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पर अपना ओपन एप्लीकेशन भेज सकते हैं। साथ ही आप यहाँ देख सकते हैं कि क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं अगर आप यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई करते हैं और जॉब के लिए सिलेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आपको जो है बहुत सारी आ, मतलब सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी कि भैया Finland में आपको जॉब्स क्यों करनी चाहिए और इस कंपनी के अंडर क्यों करनी चाहिए। और जब अप्लाई जॉब वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है ऑप्शन आ जाएगा auto fill with resume, apply manually और यूज़ माई लास्ट एप्लीकेशन। तो आप इसमें से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। आपको जो है आगे जाकर के आ, मतलब पूरे प्रोसेस को फॉलो करना ही पड़ेगा और प्रोसेस सेम होने वाला है दोस्तों। तो मैंने अभी जो है ऑटो फिल विथ रेज्यूमे वाले ऑप्शन पे क्लिक किया है। जैसे ही मैं ऑप्शन ये क्लिक करूँगा, देख सकते हैं आप अभी मेरे को एक नए पेज पे रिडायरेक्ट किया गया है दोस्तों। इस नए पेज पे जो है सबसे पहला स्टेप है ऑटो फिल विथ रेज्यूमे, दूसरे स्टेप में इन्फॉर्मेशन भरनी है, तीसरे स्टेप में एक्सपीरियंस भरना है दोस्तों, चौथे स्टेप में वॉलंटरी डिस्क्लोजर करना है और पांचवें स्टेप में रिव्यू करके सबमिट कर देना है। यहाँ पर आप अपना सीवी अपलोड कर सकते हैं दोस्तों और जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्लेक्स में कैसे जॉब के लिए अप्लाई करना है ये तो मैंने आपको बता दिया, एक ऐसी कंपनी जहाँ पर इतने सारे सेक्टर में आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट पर लेके आया हूँ जॉब पोर्टल पर दोस्तों, जहाँ से आप बहुत सारी कंपनीज में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है बस फाइंड अ जॉब वाले ऑप्शन पर जाना है और अपने हिसाब की जॉब के लिए सर्च करना है। सपोज आप प्लम्बर की जॉब करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको प्लम्बर टाइप कर लेना दोस्तों। प्लम्बर टाइप करके जो है सर्च कर लेना है। जितनी भी कंपनीज प्लम्बर के लिए हायरिंग कर रही होगी आप उन सभी कंपनीज में यहाँ से डायरेक्ट सीवी भेज सकते हैं दोस्तों इस वेबसाइट से, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों इंडस्ट्रियल प्लम्बर की जॉब अवेलेबल है, plumber in Helsinki job available है दोस्तों। यहाँ पर नीचे की तरफ भी आप देखेंगे तो plumber plumber H H vac installer की जॉब अवेलेबल है। प्लम्बर से रिलेटेड जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएगी, सिमिलर जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे दोस्तों। आप इन सभी कंपनीज में ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। ईजी जो है एक रिक्रूटमेंट एजेंसी है दोस्तों, इस आ, मतलब इसके जरिए भी जो जॉब हायरिंग चल रही है वो जॉब भी यहाँ पोस्ट की गई है, आप उस जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ऊपर आइए, यहाँ पर देख सकते हैं ये दूसरी कंपनी है। इस कंपनी में अगर आप प्लम्बर की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या करना है, आपको बस इस जॉब पोस्टिंग पे क्लिक कर लेना दोस्तों। जॉब पोस्टिंग पे क्लिक करके आप देख सकते हैं रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर आप यहाँ पर काम करने आना चाहते हैं तो क्या क्या आपसे मांगी जा रही है चीज़ें, रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है दोस्तों। आप देख सकते हैं प्रीवियस एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है फील्ड में और एजुकेशन मांगा जा रहा है बिल्डिंग टेक्नोलॉजी में। अगर आपके पास एजुकेशन है, ट्रेड सर्टिफिकेट है दोस्तों, तो आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिनिश लैंग्वेज स्किल्स हैं थोड़ी सी तो अच्छी है, अच्छी बात है, नहीं है तो भैया आपके पास अंग्रेजी की स्किल्स तो होनी चाहिए। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि आप बिना अंग्रेज़ी सीखे या बिना अंग्रेज़ी बोले वहाँ पर Finland में जा कर के काम कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं हो पाएगा दोस्तों। माल्टा जैसी यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिल पाएगी, आपको जो है या तो फिनिश या तो अंग्रेज़ी आनी चाहिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको एक ईमेल आईडी दी गई है। ईमेल आईडी पे अपना सीवी और cover letter सेंड कर सकते हैं। फ़ोन नंबर भी दिया गया दोस्तों, फ़ोन नंबर पे चाहे तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा एस ओ एल का, जो कि कंपनी का नाम है दोस्तों, उसके बगल में अप्लाई फॉर दिस जॉब वाला, ठीक है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे नीचे की तरफ जो है हमें ले जाया जाएगा दोस्तों एक एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ, जहां हमें first name, last name, email डाल देना है। टेलीफोन नंबर पर जो है हमें सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों इंडिया, इंडिया भारत आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इंडिया भारत सेलेक्ट कर लिया और अपना फ़ोन नंबर डाल देना है। उसके बाद प्लेस ऑफ रेजिडेंस में आप डाल सकते हैं जहाँ भी आप रह रहे हैं, सिटी का नाम डाल सकते हैं दोस्तों या स्टेट का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद जो है सिटीजनशिप में आपको अपनी कंट्री का नाम सर्च करना है। मैं आपको बता दूं, अगर आप यहाँ पर इंडिया सर्च करेंगे तो आप इंडिया सर्च करके थक जाएंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो है इंडिया को इंशिया लिखा गया है गलती से। यहाँ पर जो है एक स्पेलिंग मिस्टेक है, देख सकते हैं यहाँ पर इंडोनेशिया के नीचे और इराक के ऊपर जो है इन इंटिया कर दिया गया है, I N T I A. तो अगर जैसे ही आप जो यहाँ पर दिल्ली डालेंगे, दिल्ली डालने के बाद देख सकते हैं मेरा जो ऑब्वियसली अपने आप इंडिया सिलेक्ट हो चुका है। तो अब इंडिया सिलेक्ट हो गया है, इंडिया सिलेक्ट हो गया है, जो भी कह सकते हैं, कह सकते हैं दोस्तों, है तो इंडिया ही, ठीक है। यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक की वजह से बस इंडिया लिखा हुआ है, डी के बदले और टी लिखा हुआ है यहाँ पर। उसके बाद जो है पूछा जाएगा वर्क परमिट है, आपको येस और नो में जवाब देना है, जो कि अगर आप इंडिया से कर रहे हैं तो नहीं होगा, तो आपको जो है नो कर देना है। उसके बाद पूछा जाएगा कि भैया सिचुएशन क्या है, तो आपको लिख देना है आई नीड वन। उसके बाद लैंग्वेज स्किल्स वगैरह, लिंक्स वगैरह, सीवी वगैरह, cover letter वगैरह जो है डालने के बाद नीचे अग्री करने के बाद और कहाँ से आपको ये जॉब के बारे में पता चला है और आप एस ओ एल की जॉब्स के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, ये सारे चीज़ों का जवाब देना है आपको। जिस जिस मतलब क्वेश्चन पे स्टार है, रेड स्टार है दोस्तों, आपको उन सभी क्वेश्चंस का जवाब दे करके जो है अपना एप्लीकेशन सेंड कर देना है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों आप जॉबली की वेबसाइट के जरिए जो है बहुत सारी कंपनीज के बारे में जान सकते हैं और बहुत सारी कंपनीज में डायरेक्ट सीवी सेंड कर सकते हैं, जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आप भी Finland की इन कंपनीज में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हर टाइप की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। अगर आप Finland जाना चाहते हैं तो आपके पास मौका है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आप जिस भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं आपके पास उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए थोड़ा सा, आपको जो है उससे रिलेटेड काम करना आना चाहिए, आपके पास जो है उससे रिलेटेड स्किल्स होनी चाहिए, पोटेंशियल होना चाहिए, तभी जो है आपको रिस्पॉन्स बैक आता है। ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों कि आप जो है किसी भी जॉब को उठा करके जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको रिस्पॉन्स नहीं आएगा, आप वेट करते रह जाएंगे। आप भले ही सौ, डेढ़ सौ, दो सौ जॉब के लिए अप्लाई करो, कोई फायदा नहीं होने वाला है दोस्तों। किसी किसी कंट्रीज के अलग अलग नॉर्म्स होते हैं। इस कंट्री का नॉर्म ये है कि आप जब भी जिस भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको जो है थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी होना चाहिए अगर आप जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो। साथ ही आपको जो है दोस्तों एक अच्छे लेवल की अंग्रेजी आनी चाहिए, आपकी जो है कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रांग होनी चाहिए, तभी जो है आप जो है वहां पर सर्वाइव कर पाएंगे, क्योंकि वहां की फर्स्ट लैंग्वेज, Finland की फर्स्ट लैंग्वेज फिनिश है दोस्तों। अगर आप वेबसाइट्स पे भी जाएंगे, जॉब पोर्टल्स पे भी जाएंगे, तो पहले जो है Finland के जॉब पोर्टल्स फिनिश लैंग्वेज में ओपन होते हैं। उसके बाद जब आप उसको गूगल ट्रांसलेट या फिर वेब ट्रांसलेट करते हो तो जो है वो इंग्लिश में होते हैं। तो इस चीज़ से जो है आपको समझ जाना चाहिए दोस्तों कि वहाँ पर फिनिश लैंग्वेज को थोड़ी सी ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है इंग्लिश लैंग्वेज से। लेकिन अगर आप इंग्लिश जानते हैं तो ऐसा नहीं होगा दोस्तों कि आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। इंग्लिश अगर जानते हैं, कम्युनिकेट करना जानते हैं, बात समझा सकते हैं, समझ सकते हैं, तो आप बहुत आसानी से कम्युनिकेट कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आप भी Finland जाना चाहते हैं और आपको ये वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यूं ही हमारे साथ बने रहिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।